जय जवान जय किसान। दोस्तों, SANDHU AGROFARM के YouTube चैनल पर मैं डॉक्टर राजवीर सिंह संधू आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम आए हैं Karnal में रोहित भाई के फार्म पर। आज हम जानेंगे देसी मुर्गी के एक नई ब्रीड के बारे में जिसका नाम है Black Australorp, जो दुनिया की सबसे ज़्यादा अंडे देने वाली मुर्गी है। तो चलिए आपको मिलवाते हैं रोहित भाई से और जानते हैं इस ब्रीड के बारे में। रोहित भाई, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को अपना एक छोटा सा परिचय दीजिए।
नमस्कार किसान भाइयों, मेरा नाम रोहित है, मैं Karnal Haryana से बिलोंग करता हूं और आज डॉक्टर साहब का मैं स्वागत करता हूं। किसान भाइयों के लिए बहुत अच्छी जानकारी लेकर आते रहते हैं और डॉक्टर साहब बधाई के पात्र हैं।
हमारे पीछे काले बर्ड हैं और लाल कलगी में हैं।
जी।
दिखने में तो ये कड़कनाथ लग रहे हैं, लेकिन लाल कलगी है इसलिए लग रहा है कि ये प्योर देसी बर्ड है।
जी।
कौन सा बर्ड है, थोड़ा सा हमारे दर्शकों को इस बारे में बताइए।
जी आ, मैं बताना चाहूँगा आपको डॉक्टर साहब कि ये जो बेसिकली बर्ड है इसका नाम वैसे Black Australorp है। बेसिकली ये ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करता है और नाइनटीन ट्वेंटीज़ के अंदर जो है ख़ास तौर पे इस बर्ड की ब्रीड पे ध्यान रखा गया था और ये दुनिया की एकमात्र वो मुर्गी है जिसका एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन में तीन सौ चौंसठ अंडे देने का रिकॉर्ड है, जो आप गूगल पर किसी वेबसाइट पर सर्च कर सकते हैं।
जी। जी।
और देसी मुर्गी पालन में आर आई आर के साथ साथ, जैसे आर आई आर अपनी जगह पर है, उसके बाद अगर हम बात करते हैं या उससे पहले भी हम बात करते हैं तो Black Australorp अपनी जगह बनाती है। बेसिकली क्योंकि ये ऑस्ट्रेलिया की मुर्गी है इसलिए सबसे बड़ी जो इसकी खासियत है, एक ऐसे एनवायरमेंटल जोन से ये आती है कि ये एक तो 50 डिग्री टेम्परेचर को भी सहन कर सकती है राजस्थान के, दूसरा ये हिमालय के माइनस टेम्परेचर को भी सहन कर सकती है। इस बर्ड में इतनी ज़बरदस्त रेजिस्टेंस पावर है।
इसका मतलब तो ये हुआ कि फ्री रेंज के लिए ये सबसे अच्छी मुर्गी कह सकते हैं हम इसको, क्योंकि टेम्परेचर वेरिएशन बहुत है अपने यहाँ पर।
हाँ बिल्कुल, ये जी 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 हाँ, जैसा कि ख़ास तौर पर हम नॉर्थ इंडिया में देखते हैं डॉक्टर साहब, एक बहुत बड़ी समस्या है यहाँ पर कि गर्मी है तो इतनी गर्मी है दबा के गर्मी है, सर्दी है तो इतनी गर्मी सर्दी है दबा के सर्दी है, और गर्मी आने से पहले सर्दी की तैयारी हो जाती है, सर्दी आने से पहले गर्मी की तैयारी हो जाती है। तो बात करते हैं साउथ में जो मुर्गी परफॉर्म करती है अंडे के लिए, वो मुर्गी नॉर्थ में उसी हिसाब से उतना अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाती है। उसके लिए ऐसी क्लाइमेटिकली कंडीशंस के हिसाब से बर्ड होना चाहिए, जैसे अपर हिमालयाज हैं वहाँ की हम बात करते हैं, टेम्परेचर जो है माइनस में रहता है या डाउन रहता है टेम्परेचर। अगर हम बात करते हैं नॉर्थ इंडिया के जो जोन है, Haryana पंजाब है, यहाँ पर ज़्यादा गर्मी होती है, इससे भी ज़्यादा गर्मी राजस्थान में होती है। तो इस वजह से जो सबसे बड़ी बात है, क्लाइमेटिकली चेंज की वजह से बर्ड ठीक से परफॉर्म नहीं कर पाता है, अंडे की तरफ से लगा लो या चिकन प्रोडक्शन के मीट प्रोडक्शन की तरफ से लगा लो। तो सबसे बड़ा जो एक जो बात करते हैं कि मौसम के साथ लड़ने की इसकी क्षमता है वो बहुत ज़बरदस्त है, इसलिए इस मुर्गी को हम जो है अपने किसान भाइयों के लिए इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं।
मतलब इसे केरल से कश्मीर तक हम कहीं भी पाल सकते हैं।
जी बिल्कुल, केरल से कश्मीर तक कहीं भी पाल सकते हैं।
जी।
ये बताइए, ये फीड किस हिसाब से लेती है, खर्चा कितना आता है एक मुर्गी जब तक अंडे पे आती है तब तक?
हाँ, बहुत अच्छा सवाल आपने सर किया। हाँ, देखिए सर, जब फीड की बात करते हैं डे वन से, क्योंकि जब चूजा छोटा होता है तब से लेकर के चिकरम लगती है इसकी, मैं फीड शेड्यूल के साथ आपको बता देता हूँ थोड़ा शॉर्ट में। जैसे कि जीरो दिन से लेकर के इसको तीस दिन तक चिकरम फीड डलता है, इकतीसवें दिन से लेकर के एक सौ बीसवें दिन तक इसके अंदर ग्रोवर फीड डलता है, एक सौ इक्कीसवें दिन से एक सौ पैंतीसवें दिन तक इसके अंदर आ, हम बात करते हैं प्री लेयर फीड डलता है, एक सौ छत्तीसवें दिन से लेकर के एक सौ सत्तरवें दिन तक इसमें लेयर वन और एक सौ इकहत्तरवें दिन के बाद इसको लेयर फेज टू जो है फीड चलता है। ये इसका फीड का शेड्यूल है। खर्चे की बात करते हैं, अंडे पे आने तक के लिए अगर आप बाजार की फीड पर रखते हैं तो लगभग ये 14 किलो से लेकर के 15 किलोग्राम फीड खा लेती है और लगभग साढ़े चार सौ रुपये की कॉस्ट में आपको ये मुर्गी बैठती है अंडे पे आने तक बाजार की फीड पे। घर के दाने पे रखते हैं तो वही लगभग पचास रुपये सौ रुपये कम लगा लीजिए आप।
अंडे पे कितने महीने में आ जाती है ये?
अंडे पे सर ये बर्ड लगभग पाँच महीने में अपने अंडा स्टार्ट कर देता है, अंडा देना शुरू कर देता है। और पीक पीरियड जो है इसका मुर्गी का वो साढ़े पाँच महीने में छः महीने में मुर्गी अपने पीक पे आ जाती है, मतलब अपनी फुल परफॉर्मेंस पे आ जाती है।
फीड क्या लेती है एक दिन में?
हाँ, दाना जो है सर, इसका दाने की बात करते हैं तो लगभग जैसे ये अभी black australorp मुर्गी है, एक दिन में 120 ग्राम के आसपास दाना खाती है और लगभग मानकर चले कि 80% के आसपास प्रोडक्शन देती है।
जी। क्या कॉस्ट पड़ती है एक दिन के फीड की? लोगों को बहुत आसान समझाना पड़ेगा क्योंकि कई लोग सवाल करते हैं।
ये मोटा मोटा आज के फीड के रेट का काफ़ी ज़्यादा हाई है, तो उसको मैं देखते हुए अगर फीड के रेट की अंडे के साथ कैलकुलेशन करूं तो प्रत्येक अंडा हमें लगभग छः रुपये के आसपास कॉस्ट कर जाता है आज के फीड के रेट के हिसाब से, क्योंकि मुर्गी की अंडा देने की कैपेसिटी अच्छी है। अगर बाई चांस कहीं पर थोड़ा प्रोडक्शन कम आ रही है तो सात रुपये मैक्सिमम, छः से सात रुपये के आसपास।
जैसे गांव में कई लोग करना चाहते हैं और वो कंपनी का फीड ना दे के अपना घर का फीड दें, या आपका बरसीम है या दूसरा हरा चारा है, क्या उस पर भी इसको पाल सकते हैं?
हाँ बिल्कुल सर, बिल्कुल उस पर भी पाल सकते हैं, लेकिन वो एक सब्स्टिट्यूट ऑफ फीड है।
अच्छा।
अगर आपको मुर्गी को दाना देना है, देखिए मुर्गी ने अपनी एनर्जी और अपना प्रोटीन पूरा करना है तभी वो अपना अंडा देगी।
जी।
आप अगर बात करते हैं 10-20% तक आप उसमें वेस्टेज खिलाते हैं, या आप उसमें हम बात करते हैं कुछ हरा चारा खिलाते हैं या घर का मक्का बाजरा वगैरह देते हैं, ठीक है, वो अपनी जगह पे मुर्गी का पेट भरेगा। लेकिन मैं ये कहूँगा कि लगभग 70% से 80% तक फीड की आपूर्ति आपको करनी चाहिए अगर आप इससे अच्छी प्रोडक्शन ले रहे हैं। हाँ, 100-200 बर्ड अगर आप रख रहे हैं घर में as a free range farming तो ये सब चीज़ें मैटर नहीं करती, फिर तो आप कुछ भी डाल रहे हैं तो चलेगा।
बीमारी कैसी है इसमें?
हाँ, बीमारी की सर हम बात करते हैं। देखिए जैसे मैंने पहले भी आपको कुछ वीडियोस में बताया है, एक और बात बताऊंगा। देखिए, बर्ड को आपको केयर टेक करना ही उसकी बीमारी के ऊपर डिपेंड करता है कि देखो बीमारी कितनी आ रही, कोई भी जानवर हो, वो चाहे बकरी है, चाहे मुर्गी है, चाहे भैंस है, कोई भी है, इंसान भी क्यों नहीं है। तो अगर हम देखिए उसके ड्रिंकर फीडर साफ़ सुथरे रखेंगे टाइम टाइम पर, जो उसको बॉडी को रिक्वायर्ड है, मल्टीविटामिन है या कोई लिवर टॉनिक है, या हम बात करते हैं कि डीवॉर्मिंग वगैरह, पेट के कीड़े की दवा, कुछ भी डॉक्टर के परामर्श के अनुसार हम टाइम टाइम पर अपने फार्म की साफ़ सफाई का ध्यान रखें, कुछ ना कुछ देते रहेंगे तो बीमारी ना के बराबर है। दूसरी बात सर कि वैसे भी दूसरी मुर्गियां जो हम रखते हैं, देखिए उसमें चाहे हम बात करते हैं इवन आर आई आर भी है, उससे ज़्यादा बीमारियों से लड़ने की क्षमता है इसमें, क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि बर्ड जितना ज़्यादा हार्ड कंडीशन से निकल के आया होगा उतनी ज़्यादा रोग प्रतिरोधक क्षमता उसमें ज़्यादा होगी।
यदि कोई किसान या कोई भी जो पोल्ट्री में रुचि रखता है, इसको करना चाहे और अच्छे अंडे के प्रोडक्शन के लिए करना चाहे, तो आप किस ब्रीड की सलाह देंगे?
हाँ देखिए सर, ब्रीड्स में बहुत सारी ब्रीड्स आती हैं ब्राउन एग के लिए ख़ास तौर पे, वो चाहे आर आई आर है, कड़कनाथ है, हम बात करते हैं black australorp है, बहुत सारे ब्रीड्स हैं। लेकिन मेरे अपने आप में अगर मैं बात मानता हूँ तो सबसे बेस्ट ब्रीड है वो Black Australorp है। इसके बाद ही आर आई आर का नंबर आता है। नंबर एक में मैं Black Australorp को रखूँगा। एक और बात आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहूँगा कि काफ़ी किसान भाइयों के साथ ठगी की जा रही है। ब्लैक रोक का चूजा दे दिया, बार्ड रोक का दे दिया, किसी और ब्रीड का चूजा दे दिया, एक दिन के चूजे में पहचान नहीं होती किसान भाई को और वो Black Australorp बोल के उससे भेज देते हैं। Black Australorp का फ्लोक मैंने भी आज मैं जो वीडियो आपके साथ बना रहा हूँ ये हम अप्रैल 2022 में बना रहे हैं। पूरे तीन से चार साल पूरे देश में धक्के खाए हैं, कोई सरकारी यूनिवर्सिटी नहीं छोड़ी, सब कुछ कुछ नहीं छोड़ा, बहुत मुश्किल से ये फ्लोक अरेंजमेंट हुआ है। तो कहीं पर भी फिलहाल तक तो मेरी नज़र में Black Australorp नहीं है, तो इस बात का भी ध्यान पे रखें। बाकी मैं Black Australorp को नंबर वन पे रखना चाहूँगा। एग की प्रोडक्शन ज़्यादा है, बीमारियों से लड़ने की क्षमता ज़्यादा है। दूसरी बात सबसे बड़ी इस बीमारी मुर्गी के अंदर है कि फीड कंजप्शन बहुत कम है, फीड बहुत कम खाती है। इसके अलावा एक और बहुत बड़ी बात है कि फ्रेंडली बर्ड है। आप यहाँ पर बैठेंगे तो ये बर्ड आपके साथ आसपास ही घूम रहा है, ऐसा नहीं है कि बर्ड आपसे दूर भाग रहा है। बर्ड जितना ज़्यादा फ्रेंडली होगा उतना ही अच्छा आपका और बर्ड का तालमेल रहेगा, उतनी अच्छी एग प्रोडक्शन रहेगी।
जी दर्शकों, ये थे हमारे साथ में रोहित भाई, जिन्होंने Black Australorp बर्ड के बारे में इतनी अच्छी जानकारी दी। यदि आपको इनके द्वारा दी गई जानकारी और हमारे द्वारा की गई कोशिश अच्छी लगी हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं जल्दी एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।